इस वीडियो में देखें दोस्तों मैं आपको discuss करना चाहूंगा कि जब मैं Windows 10 या Windows 11 install कर रहा हूं तो यहां पर एक message निकल के सामने आती है वो है Windows cannot install required files, the file may be corrupt or missing, make sure that all files required for installation are available and restart the installation और error code generate हो रही है यहां पर आपको confused हो जाते हैं sometime कि आपके laptop में problem कहां पे है क्योंकि आप ठक चुके होते हैं बहुत सारे pain trap को change करकर के check करते हैं लेकिन फिर भी यह आपको problem आती है यानि computer के अंदर बार बार Windows 10 या Windows 11 का setup चला रहा है लेकिन बार बार यह problems निकल के सामने आती है तो इसको कैसे fix करेंगे और कैसे identify करेंगे कि यह किस चीज की problem है वैसे most of the case में मैं कहना चाहूंगा कि यह जो आपको pain drive होती है इसी में problem होती है क्योंकि इस pain drive में जो आप port पे लगाते हैं तो आपको change करके देखना चाहिए port भी आपको change करने के ज़वाथ है यानि pain drive को निकाल लिए दूसरे और तीसरे पोर्ट से लगा के check कीजिए और फिर आपका setup अगर continue होता है तो well and good है otherwise इस pain drive को ही change कीजिए और दूसरे pain drive से try कीजिए क्योंकि ये pain drive जो है ये 2.0 वाली है और ये जो attach है ये 3.0 वाले USB port पे attach है तो आपको करने क्या है आपको 3.0 वाला या 3.1 USB वाला जैसा कि आप देख रहे होंगे यहाँ पर 3.1 USB लिखी होई है और सही रूप से काम करने वाले pain drive के उपर windows bootable बनाए और windows bootable बनाके तब आप दूसरे pain drive से कोसित करें जैसे कि हमारे case में मैं अभी क्या try करूँगा कि इस pain drive को निकालके इस pain drive से 3.1 के उपर bootable बनाऊँगा और देन इस laptop को boot करवाँगा और तब यह problem solve हो सकती है क्योंकि actually क्या होती है कि जो भी required files है यह required files इस pain drive के उपर available है और यह pain drive जो है crash है corrupt है तो वो required files के पास जब हो hit हो रही है तो यह pop-up message निकल के सामने आ रही है तो यह जो pop-up message निकल के सामने आ रही है तो दूसरा क्या condition हो सकता है क्योंकि अगर आप pin drive को भी change कर दिए बहुत बढ़िया pin drive के साथ उसको replace कर दिए फिर भी यह message सामने आ रही है तो आपको करने क्या है number two जो हो सकती है region वो है आपके laptop का RAM यानि आप अपने laptop में RAM को change करके देखे RAM को change करने के बाद आपको यह find out करने की जरुवत है कि RAM में problem है या नहीं है क्योंकि जो required file होती है वो pain drive से transfer होती है RAM के उपर और then वो heart drive के उपर read and write होती है तो जो required file आप यहाँ पर देख रहे होंगे यह required file RAM के वजह से भी हो सकती है आपको क्या करने है RAM को निकाल के और फिर से दूसरा RAM आपको लगा के चेक करने है या फिर उसी RAM को सही रूप से clean करे और फिर से attach करे अपने desktop या laptop के उपर और तब जाके windows के setup को start करे और हो सकता ह है कि यह problem solve हो जा यानि दूसरा जो region हो सकता है वो है RAM के उपर लेकिन आप जो है एक अच्छे RAM और एक अच्छे pen drive के साथ भी अपने इस windows बुटेवल को check कर लिए है लेकिन फिर भी इसके बावजूद भी जो है यह problem solve नहीं हो रही है तो तीसरा जो condition आता है वो है hard drive के अंदर जो hard drive लगी होई होती है उसके उपर सक जाती है लेकिन most of the case में जो disk वाली hard drive होती है जैसे SATA SSD की अगर हम बात करें तो वो अगर disk वाली hard drive होती है जैसा कि आप समझ सकते हैं कि अभी जो laptop आ रही है new one वो है laptop SSD के साथ आती है या M2 SSD के साथ आती है तो SSD वाली hard disk अगर निकल के सामने आए क्योंकि SSD वाली hard disk की जो life है वो अच्छी होती है comparison to disk वाली hard drive क्योंकि disk वाली hard drive में mechanism बहुत सारी चीज़े होती है disk के उपर memory के उपर data read and write होती है जो disk घूमती है जैसे CD DVD में disk घूमती है तो उस वजह से भी जो disk के उपर chances होते हैं कि बहुत सारे track और sector जो है वो corrupt हो जाते है hard drive के यानि hard drive के उपर chance जाती है तीसरा region इस problem को सामने आने का क्योंकि यह problem आपको बार बार दुबारा भी अगर आप setup चालू करेंगे start करेंगे तो हो सकता है कि यह same problem आपको देखने को मिले इसलिए आपको यहाँ पर तीसरा region हो सकता है वह hard drive यानि hard drive को laptop से निकाले और दूसरा hard drive new one SSD या M2 SSD NVMe SSD के साथ आप जो है अपने laptop में अगर NVMe SSD लगने वाली slot है M2 slot तो उसके उपर भी आप लगा सकते हैं या SATA SSD को आप अपने laptop में attach करें और Windows setup को start करें नहीं तो यह problem बार बार आपको आएगी जो आपको यहाँ पर दिख रही है तो उमीद करता हूँ कि यह तीनों step को follow करें सबसे पहले pain wrap को ही आप replace करके चेक करें सबसे पहले यह pain wrap को जो है एक दूसरे port के ऊपर change करके देखें मतलब आपको port को change करने की जरूवत है दूसरा है कि आपको यही pain wrap अगर यह काम नहीं कर रही है दूसरे तीसरे port पे भी लगा रहे हैं तो pain wrap change करने के जोगत है new one 3.1 के साथ क्योंकि जो भी laptop आ रही है 3.1 हो सकती है कि किसी किसी में यह 2.1 से भी काम चल जा है क्योंकि port जो है वो mismatch होगी 2.1 3.1 यह 3.0 तो यह problem देखने को मिल सकती है इसलिए जरूरी नहीं है कि यह pain wrap crash हो क्योंकि जिस रप्तार में data transfer होती है उस रप्तार में यहाँ पर pain wrap 2.0 के वजह से data transfer speed जो है वो slow पर जाएगी तो यह problem निकलके सामने आएगी यह भी एक case होता है तो इसलिए जरूरी नहीं है कि यह pain wrap बिल्कुल पूरी तरह से जो है crash हो गई है क्योंकि हो सकता है कि यही pain wrap दूसरे में काम कर दूसरा है कि आपका RAM वगरा change करके check करे start करे installation और तीसरा है कि hard wrap वगरा change करके check करे start करे installation दोस्तों यही pain wrap से हमारी जो windows installation है वो पूरी तरह से completely complete हो गई है और windows अब यह start हो ड़ी है यह starting phase में है 100% installation के बाद same laptop same windows operating system बट यहाँ पर जो pain drive है वो change हो गई है और pain drive चेंज करते ह विंडो जो है वो successfully install हो गई है तो one by one pain drive को change करे pain drive के port को change करे RAM को change करके check करे या RAM को clean करके check करे या hard drive को change करके check करे SSD और NVMe के साथ मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए thank you so much for watching this वीडियो और अगर आप computer technical बनना चाहते हैं तो computer lab youtube technical channel को जरूर subscribe कीजेगा और वीडि झाल झाल झाल